गुड नोन मेरे प्यारे स्टुएंट्स आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ स्क्वार कॉलॉम्स स्क्वार कॉलॉम्स में नीचे सेक्शनल भी हुआ है ये वाला आपके सामने और उपर जो है वो है प्लान सबसे पहले मैं एक्शन आपको समझाऊँगा इसके ही दर ये आपको प्लान भी समझाऊँगा आपको मैंने पहले भी बताया है कि जो सेक्शन होता है आप इसी सही प्रोजेक्शन लेकर के प्लान भी बना सकते हैं और प्लान सही प्रोजेक्शन लेकर सेक्शन भी बना सकते हैं इसमें कोई दिक्कत नहीं आती तो हम section को लेकर के start करते हैं section को समझने के लिए सबसे पहले foundation का समझना जरूई है foundation से start करते हैं सबसे पहले जो है आपकी एक square column है square column में यह सामने से क्योंकि front view है एक तरह से तो front view में आपको सिर्फ इसकी width दिखाई देगी इसकी गहराई जो है वो ऐसे दिखाई देगी इसमें तो यहाँ पे जो है सबसे नीचे जो है आपका वो concrete का bed है concrete का bed जो है वो cement concrete bed है 1 is to 4 is to 8 का ratio है जिसमें cement, baloo और concrete है इसके बाद इसके उपर 15 nose 15 bars जली वही हैं आप यहाँ पे count कर सकते हैं इस तरीके से और इस तरीके से 15 bars है 12 mm की both ways bar है यह बोथ ways का मतलब होता है vertically और horizontally दोनों तरह ऐसे गही हुई bars numbers इनके same है 15 ऐसे और 15 ऐसे तो इसके अलावा फिर आप जब उपर बढ़ेंगे तो यह आपका vertical reinforcement है और इसके बाद इसको bind करने के लिए tie bars है tie bars जो होती है इनको binding का काम करती है इनको bind के रखने का काम करती है और इनकी आपस की center to center spacing होती है वो आप पूछ रहेते हैं तो center to center spacing होती है वो ऐसे होती है कि इस डाया है वो है 6 mm यह आप देख रहे है 6 mm इसका डाया है 6 mm डाया से इसके center से इसके center की distance है वो 250 mm है इसके आगे फिर ये आपका four nose यानकी ये वाली जो चार bars है ये यहाँ पे ये चार बार है four nose 16 mm ये जो चार बार है ये 16 mm वाली है ये वाली इसके बाद में है ये side वाली bars वो है four nose 20 mm number of bars जो है वो चार है 20 mm की bars है एक, दो से चार तक तो मैंने यहाँ पे डाल दिया है एक से ले करके एक, दो, तीन, चार ये वाली जो outer है ये box वाली है और ये जो 5, 6, 7, 8 वो ये वाली है जो बीच में ऐसे दिखाई देगी अब जब आप यहाँ से projection भी लिके जाओगे तो बीच वाली जो बार है ये सामनी की तरफ में यहाँ पे आएगी और जो side वाली है वो ये वाली bars है ये, ये वाली bars है इसके बाद में इसमें cover है आग, उपर की तरफ में side से ये cover है reinforcement को cover करना बहुत ज़ादा जरूरी होता है अगर ये cover ना करा जाया तो reinforcement corrode हो जाता है ये आपके सभी beams में column में, slab में सभी में cover दिया जाता है अलग-लग तरह से इनका नाम रखा जाता है placing की उपर depend करता है ये end में है तो end cover उपर है तो top cover नीचे है तो bottom cover इसी तरीके से then हम आगे इसका ये जो joint है construction joint है मैंने आप लोगों पहले भी बताया था कि जब corners पे जब beam का condition होती है तो beam की conditions पे corners पे shear force max होता है तो इसलिए हम corners में जो bars इस तरीके से bend करते थे वो corners पे करते थे जब यहाँ पे इस side पे wall होती थी अब यहाँ पे क्या है जो force आ रहा है वो बीच में आ रहा है तो इसलिए यहाँ पे उपर की तरफ में reinforcement है यह उपर की तरफ में reinforcement max है क्योंकि इसको जो force आएगा वो इसको इस तरीके से bend करेगा मतलब यह जो उपर वाला beam है आपकी वो ऐसे मतलब ऐसे curve में bend होनी की संभावना होगी तो उपर की side में tensile force की वैसे इसको उपर की तरफ में reinforcement है वो maximum रखा जाता है इसके बाद में यह जो land जा रही है dotted यह आपकी slab line है slab line मतलब यह जो है आपकी beam है beam के उपर supported होगी slab slab के बाद में फिर यह आपका plan है plan में क्या है कि plan में जो 2.5 meter इस तरीके से है 2.5 meter इस तरीके से है और जो beach में है यह आपका यह वाला हिस्सा है और यह जो caging आपको दिख रही है यह वाली bottom की जो reinforcement है यह यह वाला है और जो यह dotted line जा रही है चारो side से यह है आपकी जो यह वाला slope है यह square होगा तो चारो side से इस तरीके से ढाल होगा ऐसे ऐसे ढाल उस side को ऐसे ही इस side को और इसी तरीके से इस side को तो जो slope है उसी की वैसे ये dotted line दिखाई गई है ठीक है, इसके अलावा अगर किसी को कोई भी doubt हो, इसको समझने में दिक्कत आ रही हो, आप लोग पूर सकते हैं और हाँ, अगर आपको scale लेने में भी दिक्कत आ रही हो, तो मैं आपको scale लेने में एक बार और help कर दे रहा हूँ scale लेने के लिए, जैसे 2.2 meter है ये, अगर आप 1 by 10 का scale लेंगे, तो 2.2 हमको क्योंकि centimeter में बनाना है, तो हम centimeter के according ही convert करते हैं इसको, इसकी सारी dimension जो है, उस centimeter में लेंगे, क्योंकि हम उसमें centimeter में बनाते हैं बनाने के लिए आप mm का भी इस्तमाल कर सकते, कोई गलत नहीं है, अब ये 2.2 meter है, इसका मतलब 220 centimeter, आप जब अगर 1 by 10 का scale ले रहे हैं तो वो हो जाएगा, जब आप इसको 10 से divide करेंगे, तो ये 22 centimeter की line आ जाएगी जो कि काफी बड़ी है, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, scale को बड़ा है, ये छोटा scale होता है, जैसे जैसे drawing बड़ी होती जाएगी, scale भी बड़ा होगा, और drawing छोटी होती जाएगी, वो scale छोटा होता जाएगा, यहाँ पर हम जब इसको बनाएंगे, तो क्योंकि 22 centimeter काफी होता, तो हम इसके 1 by 20 का, मतलब 20 का divide मारेंगे, तो 11 रह जाएगी, तो वो थोड़ी और छोटी हो जाएगी, आप 11 centimeter की आराम से बना सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं होगी, then इसी तरीके से फिर, जो भी इसकी dimensions होगी, वो सारी ही divide होगी, जो भी आपने skill लिया, माल लेते हैं हमने 20 का skill ले लिया final, ठीक है, 20 का skill से हमें ये लग रहा है कि इसकी maximum जो सबसे बड़ी dimension है, हम skill भी उसी according लेते है, जो इसमें सबसे बड़ी dimension है, उससे divide मारके, अगर वो आपकी sheet में proper बन नहीं है, तो हम फिर उसी से ही, वही skill follow करेंगे, और उसी skill से हम फिर सारी dimensions को divide करेंगे माल लेते हैं, हमने 20 ले लिया है तो अब हम इस dimension से भी 20 का divide करेंगे हम ये जो 70 है ground level की depth, जो है GL मतलब ground level, इसमें भी हम 70 में 20 का divide करेंगे जो PL है, plinth level है, इसमें हम एक को ये 100 cm हो जाएगा, 100 cm में हम divide 20 का करेंगे इसकी जो भी dimensions होगी उन सभी dimensions में हम divide 20 का करेंगे और उसके बाद में ही आपकी जो drawing बन के आएगी, वो बिरकुल सही बन के आएगी, खीक है अब आप बना के देखिएगा, इसको कहीं भी आपको दिक्कता दिया, पूर सकते हैं आज के लिए इतना काफी है बाबाई, अपना ख्याल लखिएगा घर पे रहिएगा, सुरक्षित रहिए